हेलो बच्चों, आज हम लोग रंध्र यानी कि स्टोमेटा के बारे में जानेंगे। जंतुओं की तरह पौधे भी सांस लेते एवं छोड़ते हैं। पौधों में श्वसन क्रिया होती है क्योंकि उन्हें भी जीवित रहने के लिए विभिन्न प्रकार की जैविक क्रियाएँ करनी पड़ती हैं। इन क्रियाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। पौधों में सांस लेने एवं छोड़ने के लिए जंतुओं की तरह अंग नहीं होते, बल्कि पत्तियों के अंदर छोटे छोटे छेद होते हैं, जिन्हें रंध्र या स्टोमेटा कहते हैं। हवा पौधों के अंदर उन्हीं छेदों के द्वारा प्रवेश और निकास करती है। पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। इसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रयुक्त होती है तथा ऑक्सीजन बाहर मुक्त हो जाती है। दिन में कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन का अनुपात संतुलित रहता है। श्वसन की क्रिया प्रत्येक क्षण जंतुओं और पौधों में होती रहती है। रात्रि में जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है तो ऑक्सीजन की मात्रा वातावरण में कम हो जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग नहीं होने से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वातावरण में बढ़ जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि रात्रि के समय पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि उस दौरान पेड़ सांस लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। दिन में पेड़ प्रकाश संश्लेषण की वजह से ऑक्सीजन बनाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को सोखते हैं। वहीं रात में पेड़ श्वसन करते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पेड़ों में श्वसन के लिए विशेष अंग नहीं होते। पेड़ों में श्वसन पत्तियों में मौजूद स्टोमेटा और तनों में मौजूद छिद्रों से होता है। पेड़ की जड़ें भी सतह से सांस लेती हैं। रात में पेड़ के नीचे सोने से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। पेड़ के नीचे सोने से सांस में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे जान जाने का खतरा रहता है। पेड़ों के बिना धरती पर जीवन की कल्पना करना मुश्किल है। पेड़ हमारे जीवन का अहम हिस्सा हैं।